हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality education for K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर class 12, CBSE board, English medium, all subjects. इसी के साथ हमारा हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल भी है जिसका नाम है Magnet Brains हिंदी मीडियम, जिस पर हमारी हिंदी मीडियम की टीम क्लास 6 से लेकर क्लास 12 यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड के बच्चों को केटर करती है। Free of cost high quality education provide कराई जाती है। और बेटा अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है, आपको फील होता है कि आपको रिक्वायरमेंट है नोट्स की, तो आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हो, जहां से आप class 6 to 12 English medium and Hindi medium के ऑल सब्जेक्ट्स के पीडीएफ फॉर्मेट में बेस्ट नोट्स डाउनलोड कर सकते हो और बढ़िया पढ़ाई कर सकते हो। मेरा नाम है जीशान, मैं हूं आपका मैथ्स मेंटोर। आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं भाई Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर। आज के सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं सर जी? sequence and series का जो सबसे पहला वर्ड है ना सीक्वेंस, इसका क्या मतलब है? छोटा सा सेशन रहेगा, बड़ा नहीं है, मैं फिर बता दे रहा हूं, मोर देन 20, 25, 30 मिनट्स, बस इससे ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो सर जी शुरू करो। प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखी है ना तो आपको सीक्वेंस समझ में आ गया, ये मेरी गारंटी है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा है तो आपको सीक्वेंस समझ में आ गया होगा, ये मेरी गारंटी है। रेस्ट अगर नहीं देखा है तो आप इसको देख लो, इसीलिए मैंने ये अलग से वीडियो बना रहा हूं मैं, है ना। ये सेशन आपको, ये वीडियो आपको सीक्वेंस का दे रहा हूं। इसके बाद आपको 15, 20, 25 मिनट का बेटा सीक्वेंस के बाद सीरीज का एक वीडियो मिलेगा, वो 10-15 मिनट का होगा बस, ठीक है। डन सर। देखो भैया, ये पूरा आपको नोट्स बनाने के लिए काम मिल दिया गया है कि भैया ये नोट्स वगैरह बना लो, अगर बच्चों को लिखना है तो लिख सकते हैं। देखो होता क्या है, ध्यान से सुनना, ये तो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, कुछ एग्जाम्पल्स कंसीडर करने को बोले उन्होंने, आप पढ़ लेना, कोई बड़ी बात नहीं है, ध्यान से सुनना, ठीक है। बहुत तसल्ली, बहुत तसल्ली से, बहुत तरीके से समझना। समझ रहे हो बात को कि नहीं समझ रहे हो? अब यहां मेरी बात समझना ध्यान से, ठीक है। क्या सर, ये एग्जाम्पल तो नहीं लूंगा मैं, ये तो आपके पढ़ने के लिए है। मैंने प्रीवियस वीडियो में एक एग्जाम्पल लिया था कुछ नाम का, है ना, कुछ नाम का। अभी इस वीडियो में मैं एग्जाम्पल्स लूंगा नंबर्स के, ध्यान से सुनना जी सर। सपोज मैंने आपसे कहा कि बेटा one comma one comma two comma three comma five comma eight comma dot dot dot. Suppose मैंने आपको ये कुछ नंबर्स लिखकर दे दिए, ठीक है। अब मैं आपसे कहूं कि बेटा इन नंबर्स को आप कैसा लग, दिख सकते हो, कैसा दिख रहे हैं, कैसे नंबर लग रहे हैं आपको, तो आप कहोगे सर ये तो 1 आ गया, फिर 1 आ गया, फिर 2 आ गया, फिर 3 आ गया, फिर 5 आ गया, क्या है सर ये? ये तो कोई नंबर ही, कोई पैटर्न ही नहीं बन रहा सर, कोई पैटर्न ही नहीं बन रहा सर, अब क्या करें? सुनते जाना ध्यान से जी सर।
आपको इस पूरे के पूरे रिप्रेजेंटेशन में कोई पैटर्न नहीं दिख रहा होगा, कोई फॉर्मूला नहीं दिख रहा, कोई फॉर्मूला नहीं दिख रहा। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। लेकिन एक बच्चा आया, उसने क्या करा, इन नंबर्स को, मैंने कहा कि आओ बेटा इन नंबर्स को दोबारा से लिखो, रीराइट करो। तो एक बच्चा उठ के आया, उसने क्या करा, उसने लिख दिया टू, फिर उसने लिख दिया फाइव, फिर उसने लिख दिया वन, फिर उसने लिख दिया थ्री, फिर उसने लिख दिया एट, फिर उसने लिख दिया वन। उसने सारा का सारा सीक्वेंस बिगाड़ दिया, उसने उल्टे सीधे करके नंबर लिख दिए। सुनना ध्यान से, जी सर, मैं बस इतना कहना चाह रहा हूं कि अगर मैंने फर्स्ट पोजीशन पे वन लिखा, सेकंड पोजीशन पे वन लिखा, थर्ड पोजीशन पे टू लिखा, फोर्थ पोजीशन पे थ्री लिखा, तो ये इनकी पोजीशन फिक्स है। मैंने क्या लिख दिया कि इनकी पोजीशन फिक्स है भैया। इस पूरे के पूरे सेट में फोर्थ पे कौन है सर? थ्री आ रहा है फोर्थ पे, फोर्थ प्लेस पे थ्री लिखा हुआ है सर, सिक्स प्लेस पे एट लिखा हुआ है सर। अब आप इनको हिला नहीं सकते हो, इनको टच से मस नहीं कर सकते हो, इनको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं कर सकते हो। ऐसे लिखी हुई चीज जिनकी खुद की आइडेंटिटी है, जिनके खुद की रैंकिंग है कि भैया मैं फर्स्ट सीट पर बैठूंगा, मैं सेकंड सीट पर बैठूंगा, मैं थर्ड सीट पर बैठूंगा, मैं फोर्थ सीट पर बैठूंगा, तो मेरी फोर्थ सीट ही है। तो ऐसी कंडीशंस को हम सीक्वेंस बोलते हैं। और कई बार ध्यान से सुनना बेटा, कई बार सीक्वेंस में हमें कोई एक पर्टिकुलर <coughs> आप कह सकते हो मैथमेटिकल फॉर्मूला नहीं दिख पाता कई बार। जैसे अभी बताता हूं आपको, जैसे सुनना ध्यान से सुनना, यहां आपको कोई भी फॉर्मूला दिख नहीं रहा होगा, ये फिबोनाची सीक्वेंस है, इसको फिबोनाची सीक्वेंस कहते हैं, मैं बताऊंगा अभी आपको होता क्या है, ठीक है। यहां आपको एक फॉर्मूला कुछ दिख नहीं रहा होगा, मैं बताता हूं आपको होता क्या है। अगर आप ध्यान से देखो ना, तो आप ध्यान से देखो, अगर आपने इन दोनों को ऐड कर दिया तो आपको ये मिल जाएगा, आपने अगर इन दोनों को ऐड कर दिया तो आपको ये मिल जाएगा। अगर आपने ध्यान से सुना इन दोनों को, इन दोनों को ऐड कर दिया, इसको और इसको ऐड कर दिया तो आपको ये मिल जाएगा। अगर आपने इन दोनों को ऐड कर दिया तो आपको ये मिल जाएगा। सर ये ऑर्डर चल तो रहा है, आप तो कह रहे हो ऑर्डर नहीं मिलेगा, ऑर्डर चल तो रहा है। हाँ ये ऑर्डर चल रहा है, लेकिन सुन लो, लेकिन सुन लो, हमने इसको लाने की विधि ढूंढ ली कि इन दोनों को ऐड करके हमें ये मिलेगा, तो यहां से ऑर्डर चल रहा है बेटा, ये ऑर्डर यहां से चल रहा है। व्हाट अबाउट दीज टू, इनके क्या है ऑर्डर? इनके सर कोई ऑर्डर ऐसा सच दिख ही नहीं रहे। अगर ऑर्डर चले तो भैया शुरू से ऑर्डर चले, समझ रहे हो ना। और अगर ऑर्डर नहीं चल रहा है तो इसका यह मतलब नहीं है कि कहीं भी ऑर्डर नहीं चलेगा। कभी-कभी नंबर्स लिखे हुए जो नंबर्स होते हैं, जो पैटर्न होता है, जो सेट ऑफ नंबर्स दिया होता, उसमें हमें क्लियर एक ऑर्डर दिख जाता और मैथमेटिकल ऑर्डर दिख जाता। मैथमेटिकल ऑर्डर एग्जाम्पल के तौर पर इसको देख लो, जैसे मैं मान के चलूं बेटा 64, ठीक है, फिर उसके बाद बेटा 32, ठीक है, फिर उसके बाद बेटा मैंने 16 लिखा, ठीक है, फिर उसके बाद बेटा मैंने 8 लिखा, ठीक है, फिर मैंने बेटा 4 लिखा, ठीक है, फिर 2 लिखा, ठीक है, फिर डॉट डॉट डॉट। यहां हमें क्लियर बेटा नंबर 1 से ही हमें पैटर्न दिख रहा है। कैसे बताता हूं, मैथमेटिकल पैटर्न दिख रहा है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन दिख रही है। कैसे सर? 64 को अगर हमने 2 से डिवाइड कर दिया तो ये आ जाएगा, इसको हमने अगर 2 से डिवाइड कर दिया तो ये आ जाएगा, इसको हमने 2 से डिवाइड कर दिया तो ये आ जाएगा 8, 8 को 2 से डिवाइड कर दिया ये आ जाएगा, इसको 2 से डिवाइड कर दिया ये, तो इसका मतलब यहां पर एक क्लियर क्लियर मैथमेटिक कैलकुलेशन है, मैथमेटिकल फॉर्मूला लग रहा है, जिससे हम next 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 हम निकाल सकते हैं आराम से। तो इसको क्या बोलेंगे? सीक्वेंस। ये भी सीक्वेंस है, ये भी सीक्वेंस है। मैं बस इतना बताना चाहता हूं कि मैं कैसे भी नंबर लिख दूं, मैं उल्टे सीधे लिख दूं। लो भैया मैं लिख देता हूं ए एम पी के सी, मैंने ये लिख दिया, ठीक है, मैंने ये लिख दिया, कुछ नहीं सोचा, मैंने ऐसे ही लिख दिया। अभी ये सीक्वेंस कहलाएगा, क्यों कहलाएगा? क्योंकि सर फर्स्ट पोजीशन पे, अब यहां हम रैंकिंग की बात करेंगे, हम पोजीशन की बात करेंगे। सर फर्स्ट पे ए है, सेकंड पे एम है, थर्ड पे पी है। थर्ड पे पी है तो थर्ड पोजीशन पे पी रहेगा, आप इधर नहीं लिखोगे, नहीं है ना। सेकंड पे एम है तो एम सेकंड पे ही रहेगा, समझ रहे हो। लेकिन अभी यहां पर हमें कोई मैथमेटिकल फॉर्मेट फॉर्मेट मिला ही नहीं, लेकिन फिर भी ये सीक्वेंस है क्योंकि एक पैटर्न में लिखा हुआ है, एक पैटर्न फॉलो कर रहा है, एक पैटर्न फॉलो नहीं कर रहा, एक ऑर्डर है कि sir A is on first place तो A is on first place, M is on second तो M is on second, P is on third तो पी थर्ड पे। हां, अब मैं आपसे कहूं कि बेटा A D G J M, अब ये लिख दिया मैंने। अब ये क्या है सर? अगर आप ध्यान से देखो तो यहां एक ऑर्डर है, मैथमेटिकल ऑर्डर है। क्या? ए बेटा फर्स्ट होता है, डी बेटा फोर्थ होता है, ठीक है, ए फर्स्ट होता है, डी फोर्थ अल्फाबेट होता है, डी, और फिर बेटा यहां पर अपन ने सेवेंथ होता है, ये टेंथ होता है, ये थर्टींथ होता है। तो आप अच्छे से देखो ये थ्री थ्री ऐड होते जा रहा। फर्स्ट है ए, फर्स्ट यानी वन में थ्री ऐड कर दो तो फोर आ जाएगा। फोर्थ क्या होता है? A B C D, D तो डी आ गया। फोर में फिर थ्री ऐड कर दो सेवन आ जाएगा। सेवेंथ कौन सा होता है बेटा? A B C D E F G, देखो जी आ गया। ये एक परफेक्ट मैथमेटिकल ऑर्डर वाला एग्जाम्पल है। ये भी एक क्या हुआ? सीक्वेंस हुआ। तो सीक्वेंस एक्चुअली नंबर्स को लिखने का एक तरीका होता है। कभी-कभी उस तरीके में हमें मैथमेटिक रिलेशन मिल जाता, फॉर्मूला मिल जाता, कभी-कभी नहीं मिलता। तो नहीं अगर मिल रहा है तो इसका यह मतलब नहीं है कि वो सीक्वेंस नहीं है। अगर लिखे हुए पैटर्न में हमें कोई फॉर्मेट नहीं मिल रहा है तो इसका यह मतलब नहीं है कि वो सीक्वेंस नहीं है। वो सीक्वेंस तब भी होगा पर एक नॉर्मल सा सीक्वेंस होगा। अगर हमें किसी सीक्वेंस में कुछ कनेक्शन मिल जाए कि यार इसको टू से डिवाइड करो ये आ गया, इसको टू से डिवाइड करो ये आ गया, इसको टू से डिवाइड करो नेक्स्ट आ जाएगा, इसको टू से डिवाइड करो, अगर कोई फॉर्मेट या फॉर्मूला मैथ्स का मिल जाता है तो ये बहुत अच्छी बात है कि वो सीक्वेंस एक स्पेशल सीक्वेंस कहलाएगा और उसको बोला जाएगा प्रोग्रेशन। क्या बोला जाएगा? प्रोग्रेशन।
अगर कोई सीक्वेंस किसी मैथमेटिकल कनेक्शन के तहत, मैथमेटिकल फॉर्मूले के तहत, मैथमेटिकल कैलकुलेशन के तहत चल रहा है, तब हम उस पर्टिकुलर सीक्वेंस को स्पेशल बोलते हैं और वो स्पेशल सीक्वेंस कहलाता है प्रोग्रेशन। बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। और अगर हमें किसी प्रोग्रेशन, सॉरी, किसी सीक्वेंस में कोई स्पेशलिटी दिखे ही नहीं कि यार कोई स्पेशलिटी नहीं है, कोई मैथमेटिकल कनेक्शन या फॉर्मूला नहीं है, कोई कैलकुलेशन नहीं है, तब हम उसको नॉर्मल सीक्वेंस बोलेंगे, पर सीक्वेंस होगा। और एग्जाम्पल एक और लो, एक और एग्जाम्पल लो। क्या सर? मैंने यहां लिखा, ध्यान से सुनना जी सर, मैंने यहां लिखा बेटा वन, ठीक है, जैसे मैंने यहां लिखा प्राइम नंबर्स टू, ठीक है, थ्री, ठीक है, फाइव, ठीक है, सेवन, ठीक है, इलेवन, ठीक है, थर्टीन, ठीक है, और डॉट डॉट डॉट, मैंने प्राइम नंबर्स लिखे, ये ये प्राइम नंबर्स हैं। इनका मुझे पता चल गया कि ये एक पैटर्न में लिखे हुए हैं, पैटर्न है इनका कि two is first, three is second, five is third, seven is fourth. अब इनका कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन के तहत फंडा बैठ रहा है क्या? चेक करते हैं, चलो चेक करें सर। सर इससे ये आ रहा है प्लस वन, इससे ये आ रहा है प्लस टू, इससे ये आ रहा है प्लस टू, इससे ये आ रहा है प्लस फोर, इससे ये आ रहा है प्लस टू। सर कुछ पर्टिकुलर पैटर्न मैथमेटिक्स का फॉलो हो ही नहीं रहा। यहां प्लस का वन है, ठीक है, थ्री में टू ऐड कर दिया तो फाइव आ गया, ठीक है, फाइव में टू ऐड कर दिया तो सेवन आ गया, ठीक है, सेवन में फोर ऐड कर दिया तो इलेवन आ गया, इलेवन में टू ऐड कर दिया तो थर्टीन आ गया। कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं चल रहा, बस पहले वन ऐड कर दो, फिर टू, फिर टू, फिर फोर, फिर टू, सर उल्टा सीधा चल रहा है। लेकिन ये एक सीक्वेंस है, क्यों है? क्योंकि ये एक स्पेशल तरीके से लिखा गया है, दिस इज अ सीक्वेंस। बात क्लियर है? यस सर। तो सीक्वेंस क्या होता है? किसी भी पैटर्न को आप ऐसे ही लिख दो, इट इज अ सीक्वेंस। हाँ, किस्मत है कि अगर उसमें कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन के तहत चीजें निकल आई, कुछ फंडा बैठ गया, तो उसको हम स्पेशल सीक्वेंस कह देंगे, मतलब प्रोग्रेशन हो जाएगा, खत्म। बात क्लियर है? अब जैसे एक और एग्जाम्पल लो सर, एक और, एक और एग्जाम्पल लो सर। क्या भाई, अगर मैं आपसे कहूं टू का स्क्वायर, ठीक है सर, थ्री का स्क्वायर, ठीक है सर, थ्री का स्क्वायर क्या, थ्री का क्यूब ले लो, ठीक है सर, फोर की पावर फोर ले लो, ठीक है सर, फाइव की पावर फाइव ले लो, ठीक है सर, डॉट डॉट डॉट, है ना, वन की पावर वन ले लो, ठीक है सर। अब बेटा इसको आप देख के पहचान जाओगे, देख के पहचान जाओगे आप क्या कि सर सबसे पहला है वन की पावर वो खुद, दूसरा है टू की पावर वो खुद, तीसरा है थ्री की पावर थ्री यानी थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर वो खुद, फोर फाइव की पावर फाइव। ये देख के पहचान गए आप, लेकिन मैथमेटिकली कोई कनेक्शन नहीं निकलेगा। देख लो आप, मैथमेटिकली कोई कनेक्शन नहीं निकलेगा कि आप कह सकते हो भैया ये ऐड करो वो ऐड करो। हाँ, आप ऐसा कह सकते हो n की पावर n है सर, क्या है? n की पावर n है। क्या है दोस्त? n की पावर n है, जहां पर n क्या है सर? n अपना एक नेचुरल नंबर है।
है ना भाई, नेचुरल नंबर है ना ये, हाँ सर, तो वन, वन की पावर एन की पावर एन वन, ठीक है सर। फिर नेचुरल नंबर टू होता है तो टू की खुद पावर टू, तो थ्री, थ्री की पावर थ्री, ये कह सकते हो आप, पहचान जाओगे। लेकिन मैथमेटिकली आप कहो कि प्लस माइनस करके कुछ आ रहा है, ये नहीं कह पाओगे आप, ठीक है। तो बेटा आपको आई होप सीक्वेंस समझ में आ गया होगा। सीक्वेंस आर बेसिक चीज, बिल्कुल बेसिक चीज, बिल्कुल बेसिक चीज, ठीक है। ये एग्जाम्पल पढ़ लेना एंसेस्टर वाला, समझ में आ जाएगा, बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल है, ठीक है। डन सर, ओके। अब ध्यान से सुनना जी सर, जैसे ये अपन एग्जाम्पल तो आप पढ़ लेना, अपन सीधा सीधा सीक्वेंस उठाते हैं, जैसे ये उठाया अपन ने, ठीक है, इन्होंने ये लिखा, ध्यान से सुनना जी सर, इन्होंने ये लिखा, ठीक है, इन्होंने लिखा three comma three point three comma three point three three three, sorry three three, three point three three comma three point three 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 dot dot dot, ये चल रहा है, ठीक है, समझना बात को, यस सर, ध्यान से सुनना जी। अब सबसे पहली चीज ये है, ध्यान से सुनना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या सर, अगर हम थोड़ा दिमाग चलाएं, ज्यादा नहीं थोड़ा, ठीक है सर, अगर हम एक छोटा सा थोड़ा सा दिमाग चलाएं तो हमें समझ में आएगा सर कि इसकी स्पेशलिटी है कि पहले थ्री आया, फिर आया three point three, three point three three, three point three three three, sir three three बढ़ते जा रहे हैं बस, सीक्वेंस तो है, स्पेशलिटी तो है, और देख के भी आप पहचान जा रहे हो कि हाँ यार देख के भी ये बहुत अच्छी चीज है, मतलब अच्छी चीज इन द सेंस कि सर ये एक पैटर्न भी फॉलो कर रहा है। क्या होगा, सीक्वेंस हो गया सर, सीक्वेंस हो गया। क्या है sir, these questions also form a sequence, ये सीक्वेंस दिया गया है। समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है बात, यस और नो? यस सर। समझ में आ रही है बात? यस सर। क्या है सर जी, सिंपल है, ठीक है। Consider the successive questions that we obtained in the division of 10 by 3 at, at different steps of division. In this process, we get this, this, this and so on. The quotient also forms a sequence. ठीक है, ये क्वेश्चन दिए गए, मतलब they are saying कि थ्री लिखकर आप टेन को थ्री से डिवाइड कर दो, टेन को जैसे ही थ्री से डिवाइड करोगे तो आपका पहला नंबर ये आएगा, अगर आप दो डिजिट्स में लोगे तो ये आएगा, अगर आप तीन डिजिट्स में लोगे तो ये आएगा। ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन का मतलब है जो आंसर, टेन को थ्री से डिवाइड करके जो मिलेगा वो क्वेश्चन होता है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं, क्वेश्चन वो क्या बना रहे हैं, एक सीक्वेंस बना रहे हैं सर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है जी सर। जैसे अभी मैं आपको एक सीक्वेंस लिखकर दिखाता हूं, ठीक है, एक सीक्वेंस लिखकर दिखाता हूं, ध्यान से सुनना जी सर। बेटा मैंने लिखा, ध्यान से सुनिएगा जी सर, मैंने लिखा five three two five one seven for example. कोई मैथमेटिकल पैटर्न नहीं है इसमें, इसमें कोई भी मैथमेटिक्स नहीं लग रही है। बस मुझे इतना पता है पहली जगह पर फाइव है, दूसरी जगह पर थ्री है, तीसरी जगह पर टू है, चौथी जगह पर फाइव है, पांचवी पोजीशन पे वन है, छठवीं पोजीशन पे सेवन है। मुझे बस इतना पता है। This is a sequence बेटा, आप इसको ये नहीं बोल सकते ये सीक्वेंस नहीं है। कुछ भी लिख दो तुम वो सीक्वेंस माना जाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि पर्टिकुलर चीज की एक पर्टिकुलर जगह है। अब सुनना जी सर, सीक्वेंस में हमें कभी-कभी मैथमेटिक्स कनेक्शन मिल जाता है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन मिल जाती है, कभी-कभी नहीं मिलती है, ठीक है। सबसे पहले टर्म को हम सीक्वेंस में क्या कहते हैं बेटा, ए वन, सॉरी क्या बोलते हैं, ए वन, ठीक है सर। दूसरे को क्या बोलेंगे बेटा, ए टू, क्या बोलेंगे दोस्त, ए टू। तीसरे को क्या बोलेंगे, ए थ्री, क्या बोलेंगे बच्चों, ए थ्री, ठीक है सर। चौथे को क्या बोलेंगे, ए फोर, बात क्लियर है क्या, हाँ सर, ए फोर। पांचवे को क्या बोलेंगे, ए फाइव, ए फाइव यानी फिफ्थ टर्म। छठवें को क्या बोलेंगे, ए सिक्स यानी सिक्स्थ टर्म। तो सर ऐसे हम टर्म्स के नाम लिखते हैं किसमें, सीक्वेंस में, ठीक है। नेक्स्ट प्लीज आगे की बात बताओ सर। <coughs> सॉरी, ध्यान से सुनना, एक एग्जाम्पल देता हूं आपको सीक्वेंस का, बढ़िया सा तगड़ा सा एग्जाम्पल देता हूं, ठीक है सर, ध्यान से सुनोगे मजा आएगा आपको, ठीक है, ठीक है सर। हाँ, आपको बोला मैंने थ्री, ध्यान से सुनिएगा जी सर, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, नहीं नहीं, हाँ चलो, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, डॉट डॉट डॉट। ये सीक्वेंस दिया मैंने आपको, ठीक है। मैथमेटिकली कोई कनेक्शन नहीं है कि सर इससे ये कैसे आएगा, इससे ये कैसे आएगा, इससे ये कैसे आएगा, मैथमेटिकल कोई कनेक्शन नहीं है। अगर इससे ये आ जाए कैलकुलेशन करके तो प्रोग्रेशन बन जाएगा भाई। जैसे मैं लिख दूं three six nine twelve dot dot dot, अब देखना ये प्रोग्रेशन है, ये सीक्वेंस तो है। अब थ्री से सिक्स आ सकता है बेटा, कैसे, थ्री ऐड करके। और अगर मैंने यहां से ऐड करके लाया ये, तो फिर इसमें भी ये सेम होना चाहिए। क्या हम ऐड कर दें थ्री? हाँ सर, सिक्स में थ्री ऐड कर दो नाइन हो जाएगा, नाइन में फिर थ्री ऐड कर दो बेटा ट्वेल्व हो जाएगा। तो सेम पैटर्न फॉलो करेंगे तो नेक्स्ट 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 आता जाएगा। अगर एक टर्म से दूसरा आ जाए, दूसरे से तीसरा आ जाए, तीसरे से चौथा आ जाए, with the calculation, with the stable calculation, stable मतलब भैया प्लस थ्री सेट है तो प्लस थ्री से ही आ रहा है सारे नेक्स्ट, इसमें प्लस थ्री करेंगे नेक्स्ट आ जाएगा, प्लस थ्री करेंगे, तो उस कंडीशन में हम अपने सीक्वेंस को प्रोग्रेशन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Progression. The sequence will be special and it will be called as a progression. लेकिन अगर मान के चलो कोई स्टेबिलिटी ही नहीं है, अब जैसे यहां ये है भाई, आप वन से ये नहीं ला सकते हो, आप फोर से नाइन नहीं ला सकते हो, नाइन से सिक्सटीन नहीं ला सकते हो, सिक्सटीन से ट्वेंटी फाइव कैलकुलेशन बेसिस पे नहीं ला सकते हो।
ये वन है, ये फोर है, ये नाइन है, ये सिक्सटीन है, ये ट्वेंटी फाइव है। कैलकुलेशन जैसे मान के चलो यहाँ से वन से फोर कैसे आया बेटा, प्लस का थ्री। अब क्या यहाँ मैंने जैसे प्लस थ्री करा नाइन आ गया, क्या प्लस थ्री करने से नाइन आ रहा है? नो सर भाई, ये फोर है, ये नाइन है, फोर में फाइव ऐड करो तो, तो अगर ये प्लस थ्री करने से नहीं आ रहा है तो इसको हम प्रोग्रेशन नहीं बोल सकते। बात क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो ये प्रोग्रेशन नहीं है, पर हाँ ये एक सीक्वेंस है जिसका ऑर्डर, जिसका पैटर्न मैथमेटिकली तो हमें समझ में नहीं आ रहा कि मैथमेटिकली भाई इससे ये कैसे आ सकता है, इससे ये कैसे आ सकता है, लेकिन हम आँखों से देखकर ये बता सकते हैं कि इसमें हो क्या रहा है। एक जनरल फॉर्मूला बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं बेटा? General formula. What we can make, we can form a general formula. और वो जनरल फॉर्मूला क्या होगा इस सीक्वेंस का, देखना बेटा। अगर एक जनरल फॉर्मूला बनाने की बात की जाए तो इस जनरल फॉर्मूले में क्या लिखेंगे सर हम? सर वन से शुरू हुआ, वन टू थ्री, इसका मतलब ये सारे नेचुरल नंबर है। हमने क्या लिख दिया, A N is equal to ये वन टू थ्री यानी ये एन, एन की पावर टू। सर ये एन क्या है, N belongs to natural number. ये फॉर्मूला बन गया बेटा, ये फॉर्मूला बन गया कि sir A N is equal to N की पावर टू। मतलब अगर मैं देखूँ कि ये एन क्या है, एन नेचुरल नंबर है, मतलब ये अगर वन हो गया, ए वन हो गया, तो सर यहाँ भी वन होगा, तो ये वन का स्क्वायर हो जाएगा। तो देखो बेटा ये ए वन आ गया, ये क्या आया, ए वन क्या होता है, फर्स्ट टर्म, तो ये ए वन आ गया वन का स्क्वायर। अगर मैं यहाँ टू लिख दूँ नेचुरल नंबर टू, तो सर मुझे यहाँ एन की जगह भी टू लिखना पड़ेगा, तो लो भैया टू की पावर टू आ गया, ये ए टू हो गया। सेकंड वाले को क्या कहते हैं बेटा, सेकंड वाले टर्म को ए टू बोलते हैं। लो भैया ए टू आ गया। तो कभी-कभी सीक्वेंसेस को हम एक जनरल या स्टैंडर्ड फॉर्मूले में रख सकते हैं, एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला बना सकते हैं। कई बार बन जाता, कई बार नहीं बनता, कई बार बन जाए तो भी सीक्वेंस है, नहीं बने तो भी सीक्वेंस है, पर टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। आगे चलते हैं सर, इसको बंद करते हैं, ठीक है। आपको ये बता ही दिया मैंने, general term of general formula या जनरल टर्म मैंने बता ही दिया, ठीक है। दिस इज ऑल डन, ये अपना कंप्लीट हो गया। आगे चलते हैं। अब ये भी, हाँ, ये अपना इनफाइनाइट और नॉन इनफाइनाइट की बात हो रही है। अगर कोई सीक्वेंस, अगर कोई सीक्वेंस जल्दी से बता देता हूँ, कोई बड़ी चीज नहीं है। जैसे यहाँ पर मैंने क्या लिखा था सर, वन की पावर टू, ठीक है। फिर मैंने क्या लिखा, टू की पावर टू, ठीक है। फिर मैंने क्या लिखा, थ्री की पावर टू, फोर की पावर टू, फाइव की पावर टू, ये सीक्वेंस है, ठीक है। अब मैंने फाइव की पावर टू के आगे कुछ नहीं लिखा, तो इसका मतलब मेरा सीक्वेंस वहाँ खत्म हो गया, लिमिटेड है, फाइनाइट है, तो इस सीक्वेंस को क्या कहेंगे, फाइनाइट सीक्वेंस। लेकिन अगर मैंने कॉमा लगा के डॉट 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 लगा दिया, तो इसका मतलब अब ये सीक्वेंस खत्म नहीं हो रहा, this will be called as infinite sequence. Clear है सर, है ना, जिसमें आप टर्म्स गिन सको, भैया कितने हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच टर्म्स हैं, तो फाइनाइट है। और डॉट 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 लगा के हमें समझ में आ गया भाई गिनती नहीं हो पाएगी, बहुत सारे टर्म्स लिखे हुए हैं इसमें, तो इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये स्लाइड भी आपकी खत्म हो गई, समझ गए? हाँ सर समझ गए। चलो आगे चलते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट, ये आपको कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेश्चंस नहीं मतलब कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, बेसिकली वन टू थ्री फोर, कोई बड़ी चीज नहीं है, छोटे छोटे एग्जाम्पल है जो मैं बता रहा हूं, आप वो पढ़ो, ये आप नोट्स बनाने के काम में ले लेना, ठीक है, डन सर। आगे चलते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फिबोनाची सीक्वेंस, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था। क्या सर? फिबोनाची सीक्वेंस याद रखना बेटा, आपको बस वन एंड वन याद रखना है। क्या याद रखना है सर? वन एंड वन, बस खत्म। अगर आपने वन एंड वन याद रख लिया, ध्यान से सुनना जी सर, तो आप फिबोनाची सीक्वेंस बना लोगे। कैसे बनाओगे अभी बताता हूं बेटा। फिबोनाची सीक्वेंस में क्या होता है, आप इन दोनों को ऐड कर दो, क्या आएगा टू। अब लास्ट के इन दोनों को ऐड कर दो वन और टू, सर थ्री। अब लास्ट के इन दोनों को ऐड कर दो थ्री और टू, फाइव। अब लास्ट के इन दोनों को ऐड कर दो फाइव और थ्री, एट। लास्ट के इन दोनों को ऐड कर दो फाइव और एट, थर्टीन। बेटा ऐसे ही फिबोनाची सीक्वेंस आगे चलता जाएगा। फिबोनाची सीक्वेंस एक्चुअली एक ऐसा सीक्वेंस है, ध्यान से सुनना, एक स्पेशल सीक्वेंस है ये, स्पेशल नाम दे दिया गया इसमें, जो एक्चुअली शुरू वन से पैटर्न फॉलो नहीं करेगा, वन से फर्स्ट वाली पोजीशन से पैटर्न फॉलो नहीं करता ये। ये कब पैटर्न फॉलो करता है? ये कहता है कि भैया हमारा जो ए वन और ए टू है वो बराबर है। ये कहता है ये हमारा क्या है बच्चा, ए वन यानी फर्स्ट टर्म, ओके, और ये क्या है बच्चा, ये हमारा सेकंड टर्म यानी ए टू। तो सर ये कहता है कि हमारा ए वन और ए टू आपस में बराबर है और वो वन रहेगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखना, अब ये बोलेगा कि हमारा जो ए एन है, जो ए एन है, ए एन जनरल फॉर्मूला बना रहे हैं, जनरल टर्म का जनरल फॉर्मूला। कैसे, ध्यान से सुनना सर, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या सर ये कैसे आएगा सर? ये आएगा इन दोनों के एडिशन की मदद से। ये थर्ड टर्म है, है ना, थर्ड टर्म, ये आएगा इन दोनों की मदद से। ध्यान से सुनना जी सर, जैसे ये ए थ्री है तो मैंने लिख दिया सर ये ए थ्री है, और ये कैसे आएगा बेटा, ये आएगा sir A one plus A two, A two plus A one, यानी पीछे के दो टर्म्स के एडिशन से। अब ये ध्यान से सुनना, ये क्या है सर, ये हमारा मान के चलो एन है, थ्री की जगह हमने एन लिख लिया, तो ए टू, टू को क्या लिख सकते हैं, टू को लिख सकते हैं थ्री माइनस वन, हाँ सर, प्लस ए वन, वन को लिख सकते हैं थ्री माइनस टू, हाँ सर सही बात है, पक्की बात है, हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हो सर आप, ठीक है भैया। इसके बाद हमने n मान लिया थ्री को, तो ये भी n हो गया, तो ए एन क्या बना सर, ए एन बना बेटा ए ब्रैकेट एन, थ्री की जगह n, n minus one plus bracket n minus two, bracket लगाओ तो ठीक, ना लगाओ तो ठीक। और बेटा यही है, देखो कहां लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, देखो a n is equal to a n minus two plus a n minus one, a n is equal to a n minus one plus n minus two, दोनों सेम है, इधर उधर लिख दिया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये फिबोनाची सीक्वेंस आपकी है और आपको ये याद होना चाहिए। बस फर्क इतना है बेटा, याद रखना कि इस फॉर्मूले में आपको एन वन और टू नहीं रखना है, इस फॉर्मूले में एन वन और टू नहीं रखना है, वन और टू बेटा अलग है, तो n is greater than two चलेगा।
वन एंड टू क्यों नहीं रख सकते सर? ए वन अगर हमें निकालना है तो एन की जगह वन लिखना पड़ेगा। नहीं, ए वन और ए टू फिबोनाची सीक्वेंस में सेट होते हैं। ए वन भी वन है, ए टू भी वन है, तो ए वन और ए टू निकालने की आवश्यकता नहीं है। ए वन नहीं निकालना यानी एन की जगह वन नहीं लिखना, ए टू नहीं लिखना क्योंकि ए टू भी हमें वन दिया। ए थ्री, अब जो एन है ना वो थ्री से स्टार्ट होगा, थ्री रखो, थ्री रखो, थ्री रखो, आपको आंसर मिलते जाएंगे। बात समझ में आ रही? यस सर। तो ये है बेटा हमारा फिबोनाची सीक्वेंस। अब यहां पढ़ो जरा, फिबोनाची सीक्वेंस में इन्होंने कहा कि भैया हैज नो विजिबल पैटर्न। देखा जाए आंखों से तो इसका कोई विजिबल पैटर्न नहीं है, ऑल्दो मुझे पैटर्न दिख रहा है, आपको भी दिखना चाहिए कि यहां से शुरू हो रहा सर, यहां से ये कैसे आएगा सर? ये आएगा थर्ड टर्म से शुरू हो रहा, ये आएगा सर इन दोनों के सम से, ये आएगा सर अपने पीछे वाले दो टर्म्स के सम से, ये आएगा इन दोनों के सम से, ये आएगा अपने पीछे के दो टर्म्स वाले सम से थ्री प्लस टू से, ये आएगा बेटा अपने पीछे के दो टर्म से थ्री प्लस फाइव से। तो ये हमें पैटर्न तो दिख रहा है, लेकिन इनके कहने का ये मतलब है नो विजिबल पैटर्न का मतलब है फर्स्ट स्टेप से आपको कोई विजिबिलिटी नहीं दिखेगी, फर्स्ट स्टेप से आपको कोई विजिबिलिटी नहीं दिखेगी कि भैया बताओ यहां वन से वन कैसे आया, भाई वन से वन कैसे आया? अगर ये पीछे के दो टर्म्स को ऐड करके आया तो फिर इसको भी पीछे के दो टर्म्स ऐड करके आना चाहिए, पर पीछे दो टर्म्स तो है ही नहीं है। तो हम का, क्या कह सकते हैं, इसके लिए ये रूल वैलिड नहीं है। इसको वन को लाने के लिए हम क्या, जैसे इसके इसको लाने के लिए क्या बोले, इसको लाने के लिए बोले सर थ्री प्लस फाइव कर दो। क्या बोले बेटा हम, थ्री प्लस फाइव कर दो सर, ठीक है ना भाई? हाँ जी सर ठीक है, इतना तो क्लियर है, है ना, ये तो अपना क्लियर हो गया। तो फिबोनाची सीक्वेंस क्या है भैया, अब आपको याद हो गया होगा। फिबोनाची सीक्वेंस में सर सबसे पहला यानी ए वन वन होगा, ठीक है सर। दूसरा बेटा टर्म ए टू, ये भी वन होगा सर, ठीक है। अब सर नेक्स्ट टर्म यानी ए थ्री कैसे आएगा, सिंपल है सर, वन हमने लिख लिया, वन हमने लिख लिया। अब नेक्स्ट टर्म जो आएगा वो इन दोनों को ऐड करके आ जाएगा यानी टू। तो हम समझ गए जो ए थ्री होगा वो कैसे आएगा बच्चों, ए थ्री आएगा बेटा A two plus A one. Sir कैसे आएगा बच्चा, ए थ्री आएगा, आप A one plus A two भी लिख सकते हो, A one plus A two, ठीक है, डन है? हाँ सर बिल्कुल डन है। अब इनको और इनको भी थ्री के हिसाब से लिख दो भाई, ए थ्री लिखा, ठीक है सर, ए वन, वन को थ्री के हिसाब से लिखो सर, तो वन को अपन ने लिखा बेटा थ्री माइनस टू प्लस टू को भी थ्री के हिसाब से लिखो, थ्री माइनस वन। अब थ्री को एन से रिप्लेस कर दो बेटा, बस इतना सा काम करना है आपका। फिबोनाची सीक्वेंस का जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला है वो आ जाएगा बेटा। ये थ्री को आप एन से रिप्लेस कर दो, यानी A N is equal to A N minus two, A N minus two plus A N minus one, A N minus one.
A n minus two plus A n minus one. याद रखना एन बेटा आपका ग्रेटर देन टू होना चाहिए। देखो अपन ने भी थ्री लिया ना, एन थ्री लिया ना, ए वन और ए टू तो भाई सेट है, उनकी वैल्यू तो सेट है। तो अब ये फिबोनाची सीक्वेंस आपको परेशान नहीं करेगा, अब आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। Next, in the sequence of primes, अब फिबोनाची सीक्वेंस खत्म हो गया, ठीक है, ध्यान से सुनना जी सर। अब in the sequence of primes, भैया प्राइम नंबर्स का सीक्वेंस होता है, अभी मैं एग्जांपल दे चुका हूं आपको, टू, ठीक है, थ्री, ठीक है, five, seven, eleven, comma dot dot dot. देखो यहां पर अपन को सीक्वेंस पता है वर्ड्स में कि ये P R I M E primes के सीक्वेंस है, प्राइम नंबर्स के सीक्वेंस है, ठीक है। क्या मैथमेटिकल फॉर्मूला कुछ बन पाएगा यहां? नहीं बन पाएगा। क्यों? क्योंकि सर जी ये यहां से ऐसे, ये यहां से ऐसे नहीं, हम कर ही नहीं सकते सर प्राइम नंबर्स में। हाँ ऑड नंबर अगर लिखें, सपोज मैं ऑड नंबर लिखूं वन थ्री फाइव सेवन नाइन, अब यहां फॉर्मेट बन रहा है, यहां मैथमेटिकल फंडा लग रहा है, मैथ्स कैलकुलेशन लग रही है। क्या बेटा इसमें आप ऐड कर दो दो और यही ऐड करते चले जाओ, दो ऐड कर दो थ्री में पांच आ जाएगा, दो ऐड कर दो पांच में सात आ जाएगा, यही चलेगा। ऑड वाले में चल जाएगा, इवन वाले में चल जाएगा, लेकिन प्राइम्स में भैया ये कोई भी मैथमेटिकल फंडा नहीं चलता है। लेकिन still it is a sequence, still it is a sequence, no mathematical formula, no mathematical funda, but still it is a sequence, it is a sequence of primes. पढ़ते हैं बेटा, है ना। In the sequence of primes we find that there is no formula for nth prime, no formula. भाई मैं यहां से कहूं कि बता दो यार ट्वेल्थ प्राइम नंबर कौन सा होगा, ट्वेल्थ प्राइम नंबर कौन सा होगा, एक फॉर्मूला लगाओ सर, फॉर्मूला बनेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि यहां पर कोई स्टेबल मैथमेटिकल कनेक्शन या फंडा नहीं है। अगर मैथमेटिकल कनेक्शन होता, मैथमेटिकल फंडा होता, तो मैं क्या करता, a n is equal to, जैसे फिबोनाची सीक्वेंस में a n is equal to a n minus two plus a n minus one अपन ने बनाया था, यहां कोई फंडा नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो अपन क्या बोलेंगे, such sequences can only be described by verbal description. ऐसे सीक्वेंस को हम वर्बल सिर्फ बोल के बता सकते हैं कि भैया ये सीक्वेंस हमारा प्राइम नंबर वाला सीक्वेंस है, है ना। ऐसे ही मैं, मैंने अभी आपको क्या बताया, जैसे वन का क्यूब, ठीक है सर, टू का क्यूब, ठीक है सर, थ्री का क्यूब, इसको वर्बली आप बता सकते हो क्या सर, नेचुरल नंबर का क्यूब हो रहा है। ऑल्दो यहां बन जाएगा, यहां सीक्वेंस वो फॉर्मूला बन जाएगा, ए, अ, यहां बन जाएगा एन की पावर, अ, एन, नहीं एन की पावर थ्री, एन की पावर थ्री बनेगा। सपोज मैं आपको सीक्वेंस दे दूं, वन क्यूब, ठीक है सर, टू क्यूब, ठीक है सर, थ्री क्यूब, ठीक है सर, फोर्थ क्यूब, ठीक है सर। तो यहां आपको क्लियर दिख रहा है बेटा, ये वन टू थ्री यानी एन नेचुरल नंबर और सब पे क्यूब है तो एन क्यूब। तो हमने क्या बना दिया, A N is equal to N cube. लो भैया फॉर्मूला बन गया इसको देखकर। एन क्या है, नेचुरल नंबर, यहां एन वन रखेंगे तो यहां भी वन, वन यानी वन क्यूब, तो ए वन यानी first term one cube, two तो यहां भी टू, तो A two, two cube, three cube, ऐसे चलता जाएगा सर। ठीक है, क्लियर है? हाँ सर। आगे बेटा आप रीड करो, आपके लिए ये खुद से रीडिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ना हर एक चीज, कुछ भी बेटा ऐसा नहीं है कि आपको नहीं पढ़ना है, रीड करना है सारा कुछ। ठीक है, सेशन यहीं करते हैं खत्म। नेक्स्ट सेशन आपको मिलेगा सीरीज क्या होती है। इस वीडियो को पूरा देखना, दोस्तों के साथ शेयर करना और बढ़िया तरीके से कमेंट्स में फीडबैक देना। Magnet Brains के साथ ऐसे ही बने रहो, क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है hundred percent free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी किंडरगार्टन से class twelve CBSE board English medium के all subjects all chapters detail में हम आपको इसी चैनल पर पढ़ाते हैं, प्रोवाइड कराते हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें हिंदी मीडियम की, तो हिंदी मीडियम हमारा एक अलग यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है Magnet Brains हिंदी मीडियम, जिस पर हमारी हिंदी मीडियम की अलग टीचर्स की टीम है, बैक, बैकएंड टीम है, सब कुछ अलग है वो, और वहां पर पूरा अलग काम हो रहा है, पूरा डेडिकेटेड काम हो रहा है हिंदी मीडियम के उन स्टूडेंट्स के लिए जो क्लास सिक्स से ट्वेल्व तक की क्लासेस में है। यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान, दिल्ली बोर्ड, पांच स्टेट बोर्ड्स के बच्चों के लिए मस्त काम हो रहा है। ठीक है, नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हैं, एक बार चेक करके जरूर देख लेना, आपको बेस्ट नोट्स हम प्रोवाइड करते हैं हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. Class six से class twelve English medium and Hindi medium all subjects के बेस्ट वाले नोट्स आपको मिल जाएंगे डाउनलोड करने के लिए। जल्दी मिलेंगे, take care, happy learning, bye.